दोस्तों, देश के भीतर भाजपा के आदेश पर ED बेलगाम घोड़े की तरह हो गई है। राज्य राज्य घूमकर विपक्षी नेताओं के घर पर छापा डाल रही है और जो नेता उनके छापे से डरकर भाजपा में शामिल हो गया तो ठीक, नहीं तो फिर साहेब के आदेश पर उन नेताओं को जेल में ठूस दिया जाता है। विपक्ष दोस्तों यही आरोप लगाता है, कुछ इसी तरीके का। Priyanka Gandhi ने भी ED और सरकार के इसी चरित्र पर ऐसा ही जोरदार हमला किया है। क्या कुछ कहा है Priyanka Gandhi ने इस खबर में, आपको मैं बताऊंगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा। दोस्तों, जिस तरीके से Hemant Soren को जेल में डाला गया उसको देखकर तो देखिए ऐसा ही लग रहा है कि जो भाजपा में नहीं आएगा वो जेल जाएगा और ED भी भाजपा के इसी सपने को सच करने में लगी हुई है, ऐसा कहा जा रहा है। Congress के दिग्गज नेता Priyanka Gandhi वाड्रा ने भी सत्ता दल पर करारा हमला किया। उन्होंने कहा है कि जिन राज्यों में विपक्षी दलों की सरकार है वहां ED का प्रभाव दिखाकर सरकार को डिसबैलेंस करने में इस वक्त सारा प्रयास किया जा रहा है। किसी भी तरीके से सरकार को गिरा दिया जाए, जो भाजपा में नहीं जाएगा वो जेल जाएगा। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि ये एक राज्य की कहानी है। जब से indiaalliance बना है ना, भाजपा के ऐसा लग रहा है कि होश फाख्ता हो गए हैं। किसी भी तरीके से indiaalliance को नेस्तनाबूद कर देना चाहती है भाजपा, आरोप लग रहा है ऐसा। लेकिन वो ये शायद भूल गए कि सभी नीतीश कुमार की तरह बिना रीढ़ हड्डी वाले नेता होते नहीं है ना। जो इंडिया ब्लॉक के नेता हैं वो जेल जाना पसंद करेंगे लेकिन भाजपा में जाना पसंद नहीं करेंगे। तभी देखिए भाजपा की तथाकथित ED खिसियानी बिल्ली की तरह राज्य दर राज्य विपक्षी नेताओं के घर पर सर पटक रही है। ऐसा मेरा कहना नहीं है, दिख रहा है। आखिर विपक्ष के किस नेता के यहाँ ED जांच का प्रपंच कर रही है, बताइए जरा। आपको बता देते हैं दोस्तों, Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, उनका परिवार हाल के दिनों में land for job scam case में ED का सामना कर रहा है। Tejashwi Yadav से एजेंसी ने इससे पहले पूछताछ की और बिल्कुल एक दिन पहले, बिल्कुल ठीक एक दिन पहले लालू प्रसाद यादव से पूछताछ की गई थी। आरोप क्या लगा? आरोप यह लगा कि लालू प्रसाद यादव ने रेल मंत्री रहते हुए जमीन के बदले रेलवे में नौकरियां बांटी। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal को भी पूछताछ के लिए ED चार समन भेज चुके हैं दोस्तों। इस बार जो भेजा वो पांचवा समन बताया जा रहा है। अभी तक के ED के सामने पेश ये नहीं हुए हैं केजरीवाल। दिल्ली के कथित शराब घोटाले की जांच ED कर रही है। दिल्ली में नई शराब नीति 2021-22 में लागू हुई थी। आरोप क्या लगा? आरोप लगा कि नई शराब नीति में डीलर्स को फायदा पहुंचाया गया है। लोकसभा चुनाव से पहले ED ने पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की मुश्किलें बढ़ा दी। मानेसर जमीन अधिग्रहण में मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच के लिए ED ने हरियाणा के पूर्व सीएम और Congress के वरिष्ठ नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा से करीब सात घंटे तक पूछताछ की। बारह दिन के भीतर ED ने दूसरी बार हुड्डा से पूछताछ की दोस्तों। और इससे पहले ED ने सत्रह जनवरी को इसी मामले में करीब सात घंटे उनसे पूछताछ की थी। ED ने महाराष्ट्र राज्य सरकार सहकारी बैंक यानी एम, एम एस बी, सी बी जो है दोस्तों, एम एस सी बी, उस घोटाले में धन शोधन जांच के तहत 24 जनवरी को पूछताछ के लिए शरद पवार के पोते और महाराष्ट्र के विधायक रोहित पवार को तलब किया था। जिस तरीके से दोस्तों ED अचानक से एक्टिव हुई है ना, आप तमाम विपक्षी नेताओं को गिन लीजिए, आपको नजर आएगा। चुनाव में उसको देखकर ऐसा लग रहा है कि ED भ्रष्टाचार की जांच कम करने में लगी है, विपक्षी नेताओं को भाजपा में शामिल करना उनका ज्यादा जरूरी काम बन गया है। Priyanka Gandhi के बयान से कहीं ना कहीं समझ सकते हैं, जैसा Priyanka Gandhi ने आरोप लगाया, साफ तौर पर उन्होंने कहा कि भैया जो भाजपा में शामिल नहीं होगा, जो भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में शामिल नहीं होगा, उसके पीछे एजेंसियों को छोड़ दिया जाएगा। मनोज झा आरजेडी सांसद, वो भी तो यही कह रहे हैं। Tejashwi Yadav, लालू प्रसाद यादव से जब पूछताछ हो रही थी तो पत्रकारों ने मनोज झा से बातचीत की। मनोज झा ने साफ तौर पर यही कहा कि भाई अभी ये जो कार्यवाही हो रही है इसको आप ED की कार्यवाही मत कहिए, इसको आप BJP की कार्यवाही कहिए। ये पूछताछ ED नहीं कर रही है, ये पूछताछ करवाई जा रही है BJP की तरफ से। अब एक सांसद आरोप लगाएगा ना दोस्तों, हर सांसद या हर विपक्ष का नेता, हर विपक्षी दल तो आरोप नहीं लगाएगा। लगातार जो फहरिस्त दिखी है ED के कार्यवाही में, वो सारे के सारे एक कतार से विपक्ष के नेता क्यों हैं, सवाल ये उठ रहा है। अब आप Hemant Soren को देख लीजिए, फिर आप arvindkejriwal को देख लीजिए, ममता बनर्जी की पार्टी के भी कई नेताओं के पीछे ED और सीबीआई को पीछे छोड़ने की बात कही जा रही थी थोड़े समय पहले तक। महुआ मोइत्रा जैसे हो गई और भी कई नेता, महुआ मोइत्रा के पीछे सीबीआई को छोड़ने की बात कही जा रही थी। हालांकि वो केस भी हो सकता है कि आगे जाकर बढ़े। तो टीएमसी हो गई। टीएमसी के अलावा अगर आप बात करेंगे Bihar में तो लालू प्रसाद यादव, उनके पूरे परिवार के खिलाफ जांच चल रही है। इसके अलावा इससे पहले आम आदमी पार्टी के कई सांसदों को अंदर कर दिया गया दोस्तों, कई नेताओं को, वरिष्ठ नेताओं को अंदर कर दिया गया, गिरफ्तारी भी हो गई उनकी। तो, तो ED ने ही उस पूरे मामले में जांच की थी। बात की जाए अगर आप बात करेंगे महाराष्ट्र की तो महाराष्ट्र में भी कुछ ऐसा ही खेल चल रहा है। तो लगभग लगभग हर स्टेट उठा लीजिए, हर स्टेट में आपको एक एक पार्टी का नेता जरूर ऐसा मिल जाएगा जिसके खिलाफ ED और जांच एजेंसियों की कार्यवाही शुरू हो गई है। अब ये संयोग मात्र हो सकता है क्या कि एकदम से सारे विपक्षी नेताओं के पीछे लग जाओ और विपक्षी नेताओं के खिलाफ ही कार्यवाही हो? एकदम से तो नहीं हो सकता ना दोस्तों। जिस तरह यूपीए के शासन में और एनडीए के शासन में ED और तमाम केंद्रीय एजेंसियों की कार्यवाहियों में फर्क नजर आया है, उसके बाद तो ये समझा जा ही सकता है कि किसके राज्य में विपक्षी राजनेताओं के खिलाफ ज्यादा कार्रवाई हो रही थी और किसके राज्य में नहीं हो रही थी। आप भी इस बात को समझ सकते हैं। तो आपकी राय इस पर क्या है दोस्तों, हमें कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।